Hello everyone, welcome back to Magnet Brains. My name is CS Payal Popli and जैसे कि आप मेरे बैकग्राउंड में देख ही सकते हैं, इस पर्टिकुलर वीडियो में भी हम फिर से बात करने वाले हैं CUET exam के बारे में। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं ये एग्जाम किस चीज़ के बारे में है। जितनी भी सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हैं, कुछ प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़, कुछ डीम्ड यूनिवर्सिटीज़, कुछ स्टेट यूनिवर्सिटीज़, इन सब ने बोला कि अब स्टूडेंट्स को सिर्फ बोर्ड्स के मार्क्स के बेसिस पे एडमिशन नहीं मिलेगा, उनको हमारे लिए कॉमन टेस्ट देना पड़ेगा जिसमें आपकी जितनी अच्छी स्कोरिंग होगी उसके बेसिस पे आपको जो भी यूनिवर्सिटी आपको चाहिए वो मिल जाएगी। ठीक है, सो ये एक एग्जाम होने वाला है जो कॉमन नेचर का रहेगा, हर एक बच्चे को देना पड़ेगा अगर आपको उन पर्टिकुलर रिस्पेक्टिव यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन चाहिए तो। मैंने पिछले वीडियो में CUET के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन आपको दे दी थी और साथ ही साथ Business Studies जो कि मेरा सब्जेक्ट है उसका सिलेबस overview भी दे दिया था। अब क्या हुआ कि मैंने देखा कि Business Studies से मिलता जुलता एक सब्जेक्ट है जो कि है entrepreneurship. अब ये बच्चे, मतलब जो भी आप लोग हैं, ये ये सोच सकते हैं कि यार Business Studies के साथ साथ हम इस पर्टिकुलर सब्जेक्ट को भी ऑप्ट कर लें, तो क्यों ना इसका भी एक सिलेबस overview मैं आपको दे दूं। कुछ नहीं है, ये सब्जेक्ट Business Studies का एक एक्सटेंडेड वर्जन मान लीजिए। जो आप Business Studies में पढ़ते हुए आए हैं उसी का आगे का थोड़ा हिस्सा आपको इस पर्टिकुलर सब्जेक्ट में पढ़ना पड़ेगा। कुछ स्टूडेंट्स ने तो इलेवन ट्वेल्थ में शायद ये सब्जेक्ट पढ़ा भी होगा, जिन्होंने नहीं पढ़ा है मैं आपको बता रही हूँ Business Studies के साथ अगर आप इसे ऑप्ट करेंगे तो आपके लिए सोने पे सुहागा वाली चीज़ हो जाएगी, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें आपको ऑलरेडी पता होंगी, बहुत सारी आप नई चीज़ें सीखेंगे और अल्टीमेटली दोनों के कॉम्बिनेशन से आपके बहुत अच्छे मार्क्स आ सकते हैं। सो entrepreneurship का जो सिलेबस overview है वो मैं आपको देने जा रही हूँ। Starting with the very first unit जो यहाँ पे है वो है एंटरप्रेन्योरियल अपॉर्चुनिटी। इसमें जो टॉपिक्स कवर किए गए हैं वो हैं sensing entrepreneurial opportunities, environment scanning, problem identification, idea fields, spotting trends, creativity and innovation, selecting the right opportunity. मतलब कोई भी इंसान जब सोचता है कि हाँ मुझे एंटरप्रेन्योर बनना है, मुझे ये पर्टिकुलर स्टार्टअप स्टार्ट करना है, तो वो कौन-कौन सी चीज़ों को ध्यान में देता है, किन-किन चीज़ों को देखता है और उसके बाद एक्चुअली उन चीज़ों को करना स्टार्ट करता है, वो सारी चीज़ें आपको यूनिट वन में पढ़नी पड़ेंगी। ठीक है, सेकेंड यूनिट में है एंटरप्रेन्योरियल प्लानिंग। इसमें basically forms of business organisation देखेंगे, सोल प्रोप्राइटरशिप, पार्टनरशिप, कंपनी, सारे अपन इलेवेंथ में पढ़ चुके हैं, राइट। उसके बाद है बिजनेस प्लान, कॉन्सेप्ट क्या है, फॉर्मेट क्या है, components, organisational plan, operational plan, production plan, financial plan, marketing plan, ये सारे प्लान्स का ही हिस्सा है। प्लानिंग चैप्टर पढ़ा था ना अपन ने, उसको बस थोड़ा सा एक्सटेंड करके लिखा हुआ है। और ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग, ये भी हमने समवॉट थोड़ा थोड़ा पढ़ा हुआ है, राइट।
उसके बाद थर्ड जो हमारा यूनिट है वो है एंटरप्राइज मार्केटिंग। इसमें मार्केटिंग और सेल्स स्ट्रैटेजी के बारे में पढ़ेंगे, branding, logo, tagline, promotion strategies, ये सारी मार्केटिंग चैप्टर में पढ़ी थी ट्वेल्थ क्लास में, उसी से रिलेटेड कुछ कुछ एस्पेक्ट्स हैं वो सब देखेंगे, ठीक है। और नेक्स्ट है हमारा यूनिट फोर जिसमें हम पढ़ेंगे एंटरप्राइज ग्रोथ स्ट्रैटेजीज के बारे में, जिस जिसमें हम फ्रेंचाइजिंग पढ़ेंगे, इसकी कॉन्सेप्ट, टाइप्स, एडवांटेजेस, लिमिटेशंस क्या होते हैं, मर्जर्स एंड एक्विजिशंस क्या होते हैं, कॉन्सेप्ट, रीजन, टाइप्स। ये बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं जो शायद आप आगे अगर सी एस, सी ए ये सब करना चाहें तो उसमें भी आपको काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल होगी, ठीक है। तो ये काफ़ी काफ़ी अच्छा एस्पेक्ट है जो आपको पढ़ने को मिलेगा इस पर्टिकुलर यूनिट में। फिर है यूनिट फाइव जिसमें आप पढ़ेंगे बिजनेस अरिथमेटिक के बारे में। इसमें कंप्यूटेशन करेंगे वर्किंग कैपिटल की, इन्वेंट्री कंट्रोल और ई ओ क्यू क्या होता है, रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट कैसे कैलकुलेट करते हैं, रिटर्न ऑन इक्विटी कैसे कैलकुलेट करते हैं, क्या होती हैं, वो सारी चीज़ें आपको पढ़ने को मिलेंगी। सिक्स्थ है रिसोर्स मोबिलाइजेशन, रिसोर्स को कैसे मूव करते हैं। इसमें कैपिटल मार्केट जो कि प्राइमरी मार्केट आप पढ़ चुके हैं वो पढ़ने को मिलेगी आपको। एंजल इन्वेस्टर्स कौन से होते हैं, इलेवेंथ क्लास में पढ़ाया था मैंने आपको, उसके फीचर्स क्या हैं, वेंचर कैपिटल क्या होते हैं, कैपिटलिस्ट कौन होते हैं, उसके फीचर्स और फंडिंग कैसे होती है, ये सारे एस्पेक्ट्स आप यहाँ पे पढ़ेंगे। अगेन ये भी समवॉट आप इलेवेंथ क्लास के बिजनेस स्टडीज में पढ़ चुके हैं, उसका थोड़ा सा एक्सटेंशन यहाँ पे आया है। तो ये छः यूनिट्स हैं जो आपको entrepreneurship सब्जेक्ट में पढ़नी पड़ेंगी। कुछ ज़्यादा नहीं है, कुछ ऐसा नहीं है जो बिल्कुल आउट ऑफ द बॉक्स है, किसी के बारे में सुना नहीं है, नहीं जानते, ऐसा नहीं है। सब चीज़ों के बारे में आपने थोड़ा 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 कहीं ना कहीं सुना हुआ है, तो आराम से आपका ये कवर हो जाएगा। तो बहुत अच्छा डिसीज़न रहेगा आपका अगर आप बिजनेस स्टडीज़ के साथ entrepreneurship को ऑप्ट करते हैं CUET एग्ज़ाम के लिए, ठीक है। मज़ा आ जाएगा आपको पेपर देने में, ठीक है। अब मैं आपको बता देती हूँ कि magnet brains की क्या अप्रोच रहने वाली है इस सब्जेक्ट को लेके। देखिए, क्योंकि हमने इस सब्जेक्ट की नॉर्मल वीडियोस तो आपको डिलीवर नहीं की हैं, तो इसके लिए मैं एक एक्स्ट्रा एफर्ट डाल के आपको सबसे पहले टॉपिक्स कवर कराने वाली हूँ जितने भी यहाँ पे लिखे हुए थे, ठीक है। ज़्यादा डिटेल में नहीं कराऊंगी, बट इस तरीके से कराऊंगी क्रिस्प वे में कि आपको सारी इन्फॉर्मेशन भी मिल जाए and at the same time आपका ज़्यादा टाइम भी वेस्ट ना हो, क्योंकि मुझे पता है CUET एग्जाम में ज़्यादा समय नहीं है और अब आपके पास टाइम वेस्ट करने के लिए बिल्कुल भी टाइम नहीं बचा है। सो, जो भी टॉपिक्स हैं वो सारे क्रिस्प में कवर करने हैं एंड सारी डिटेलिंग को बीच में इंक्लूड करते हुए, ठीक है। आप बोलेंगे मैम बहुत कॉन्ट्राडिक्टरी साउंड कर रहा है, सारे डिटेलिंग है ना at the same time crisp में बोल रहे हैं, ऐसे कैसे होगा? तो मैं हैंडल कर लूँगी, वो मेरी सरदर्दी है, I will manage that. मैं आप लोगों को हर एक टॉपिक की अच्छे से वीडियोस बना के दूंगी, ठीक है। उसके बाद मैं आपको चैप्टर्स के एमसीक्यूज देने वाली हूँ, ठीक है।
उसके बाद मैं आपको कुछ सैम्पल पेपर सॉल्व करवाने वाली हूँ, उसके बाद मैं आपको कुछ मॉक्स देने वाली हूँ और कुछ क्वेश्चन खुद से प्रैक्टिस करने के लिए भी दूंगी, ठीक है। Test you can say test papers, ठीक है। और साथ ही साथ इसमें मैं आपके बहुत सारे लाइव लूँगी सो दैट आपके डाउट सॉल्व हो सके। तो Magnet Brains की अप्रोच ये रहेगी कि आपके सारे टॉपिक्स कवर होंगे, उसके बाद आपके एमसीक्यूज होंगे, उसके बाद आपके सैम्पल पेपर, मॉक टेस्ट होंगे और लाइव सेशंस भी होते रहेंगे जैसे ही बच्चों की डिमांड आती रहेगी उसके अकॉर्डिंग, ठीक है। तो entrepreneurship बहुत अच्छा सब्जेक्ट है जिसे आप ऑप्ट कर सकते हैं बिजनेस स्टडीज़ के साथ साथ, और काफ़ी कुछ चीज़ें बहुत मतलब ये सारी चीज़ें जो आप यहाँ पे सीख के जाएंगे ना, ये आपके कॉलेज में भी इस्तेमाल होगी। आगे चल के आप ऑब्वियसली कॉमर्स के ही फील्ड्स को चूज़ करेंगे, ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन कॉमर्स के उसमें ही जाएंगे, तो वहाँ पे आपको ये सारी चीज़ें पढ़ने को मिलेंगी। When I was doing my B com या एम कॉम या एम ए व्हाटएवर, मैंने ये सारी चीज़ें वहाँ पे पढ़ी थी, तो I am pretty sure आप लोगों को भी पढ़ने को मिलेंगी। तो अगर अभी से आपको सब कुछ सीखने को मिल रहा है तो नॉट अ बैड थिंग ना, राइट। तो मेरा तो यही रहेगा कहना आपको कि चुनिए बिजनेस स्टडीज़ के साथ entrepreneurship को और अच्छे से रॉक करिए, ठीक है। चलिए दैट्स इट, मैं इस वीडियो में बस इतनी इन्फॉर्मेशन देनी थी आप लोगों को और आई होप आपको सब कुछ समझ में आ गया हो। अगर CUET से रिलेटेड कोई भी अगर आपको प्रॉब्लम है या फिर कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। And at the same time इस पर्टिकुलर सब्जेक्ट की जो प्लेलिस्ट है वो जल्दी से बनने वाली है और उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उसमें आपको सारी वीडियोस मिल जाएंगे इस पर्टिकुलर सब्जेक्ट से रिलेटेड। तो फटाफट उन सारी वीडियोस को कंप्लीट कीजिए, अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर दीजिए। ज़्यादा टाइम नहीं बचा है, सिर्फ एक डेढ़ महीना है आपके पास प्रिपरेशन के लिए, तो इस पर्टिकुलर टाइम पीरियड को बहुत अच्छे से यूटिलाइज करिए, ठीक है। That's it, all the very best. बहुत अच्छे से पढ़ेंगे हम इस पर्टिकुलर सब्जेक्ट को भी, ठीक है। Thank you so much for watching this video.